कमर दर्द एक ऐसा कारण है सारी दुनिया की स्टडीज़ के हिसाब से जो कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कारण है डॉक्टर के पास जाने का मरीज के लिए। इसका मतलब ये है कि बहुत सारी जनसंख्या किसी भी देश की, हमारे देश को मिलाकर कमर दर्द से किसी न किसी रूप में पीड़ित है। इसमें से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि कमर दर्द के कारण अपने अपने कार्य को कर नहीं पाते, अपनी नौकरियां या जो भी व्यवसाय है वो नहीं कर पाते और अक्सर वो अपने बिस्तर पर बंध के रहने के लिए मजबूर हो जाते हैं। कमर दर्द आज के आधुनिक जीवन शैली का एक साइड इफ़ेक्ट भी माना जा सकता है। इसकी वजह से हर उम्र के मरीज कमर दर्द को लेके आते हैं। जैसे मैंने बताया, किशोरावस्था से चालू होकर, जो कि आमतौर पर मस्कुलर स्पाज्म होता है या फिर स्पॉन्डिलाइटिस होता है कुछ मरीजों में, वहाँ से शुरू कर कर फिर ऑफिस गोअर्स में, जहाँ पर कि उनको लगातार कुर्सी पे बैठ के काम करना रहता है, उसमें जो मेजर कारण होता है वो डिस्क का सूखना या डीजनरेशन होता है। उसके बाद में बुज़ुर्गों में या अधेड़ अवस्था में जो है उससे पहले स्लिप डिस्क एक बहुत कॉमन कारण है कमर दर्द का, जो कि कमर दर्द साथ में पैर दर्द के साथ प्रेजेंट करता है। बुज़ुर्गों में जाकर केवल कमर दर्द का मेजर कारण रीढ़ की हड्डी की आर्थराइटिस, यानी जिसको फैसेट आर्थ्रोपैथी भी बोलते हैं, या फिर ऑस्टियोपोरोसिस एक मेजर बड़ा कारण कमर दर्द का रहता है। कमर दर्द के बारे में अगर हम आज ख़ास तौर से जानना चाहें तो ये बहुत ही कॉमन बीमारी है जिसकी वजह से मरीज अस्पताल में जाता है, डॉक्टर के पास जाता है, सारी दुनिया में, हिंदुस्तान में भी। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं और सबसे पहले कि होता क्या है, कमर दर्द दो तरीके से मेनली होता है, केवल कमर में दर्द होता है या फिर कमर में दर्द शुरू होकर नीचे पैरों की तरफ जाता है। जब ये केवल कमर में दर्द होता है तो इसके जो कारण हैं वो मसल स्पाज्म हो सकता है या फिर बुज़ुर्ग लोगों में ख़ास तौर से फैसेट आर्थ्रोपैथी, यानी रीढ़ की हड्डी में, जैसे आप जानते हैं कि बहुत सारी हड्डियां होती हैं और वो हड्डियां बीच में जुड़ी होती हैं इंटरवर्टिब्रल डिस्क के माध्यम से, तो इनमें जब आर्थराइटिस हो जाती है, जिसको कि फैसेट जॉइंट आर्थ्रोपैथी बोलते हैं, वो भी एक बहुत कॉमन कारण होता है, स्पेशली 50 से अधिक अवस्था वाले मरीजों में। लेकिन जो ऑफिस गोअर लोग होते हैं, यानी कि यंगर पॉपुलेशन जो हमारे देश की है, जो कि ऑफिस में जाते हैं, कई कई घंटे लगातार 8 से 10 12 घंटे तक चेयर पे बैठ कर काम करते हैं, इन लोगों में भी कमर का दर्द होता है, जिसका कि मेजर कारण होता है इनकी डिस्क का सूख जाना या सूखने की शुरुआत हो जाना, जिसे डीजनरेशन बोलते हैं। इसमें ज़रूरी नहीं है कि वो डिस्क डीजनरेट होकर बाहर निकल के नसों को दबाए, केवल वो शुरुआत होती है डिजनरेशन की, जिसकी वजह से उनके लिए कुर्सी पर बैठ पाना भी असंभव सा हो जाता है। मान लीजिए कि जैसे वो उसको 10 घंटे कुर्सी पे बैठ के काम करना है, परंतु आधे घंटे बाद ही उसको बैठना कुर्सी पर बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से बहुतायत तीसरा कारण एक बहुत कॉमन कारण होता है कमर के दर्द का, वो होता है स्लिप डिस्क यानी प्रोलैप्स इंटरवर्टिब्रल डिस्क। इसमें क्या होता है कि जैसे मैंने आपको बताया, कमर की रीढ़ की हड्डी में बहुत सारी छोटी छोटी हड्डियां होती हैं, उनके बीच में स्लिप डिस्क होती है जो कि एक शॉक एब्जॉर्बर का काम करती है। ये शॉक एब्जॉर्बर या स्लिप डिस्क जो है बाहर निकल के जब नसों पे दबाव देने लगती है, पैरों की नसों पर, तब वो दर्द खाली कमर में ना रहकर कमर से पैर की तरफ जाता है नस के दबाव की वजह से। इसको आम बोलचाल की भाषा में शियाटिका भी बोलते हैं या गद्दी स्लिप कर जाने वाली बोलते हैं। अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग चीज़ बोली जाती है, बट इसका मेन कारण वही होता है कि डिस्क जो शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करना था वो अपनी जगह से खिसक के नसों को दबाने लगी। इसके और लक्षण होते हैं पैरों में करंट जैसे झटके लगना, पैरों में सुन्नपना जैसा लगना, और कभी जब स्थिति बहुत बिगड़ जाती है तो इवन पेशेंट को अपने दैनिक नित्य कर्म जैसे कि फ्रेश होना, लेटरिन जाना या पेशाब वगैरह में भी दिक्कत हो सकती है। तो इसके अलावा और भी कारण कुछ होते हैं, जैसे गठिया बाय एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस जिसको बोलते हैं, वो भी एक कॉमन कारण होता है कमर के दर्द का, ख़ास तौर से पुरुषों में और कम उम्र के पुरुषों में, लाइक 15 से 25 साल में आमतौर पर ये शुरू होता है। इसका मेन लक्षण जो होता है वो होता है कि मरीज़ जब सवेरे उठता है तो उसको अब पूरे शरीर में बहुत ज़्यादा जकड़न, ख़ास तौर से कमर के हिस्से में बहुत ज़्यादा जकड़न होती है। बुज़ुर्गों में एक और बड़ा कॉमन कारण होता है कमर दर्द का जो कि अचानक से उठता है, वो होता है ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि हड्डियों का वीक हो जाना उम्र के साथ। ये समस्या पुरुषों में भी देखी जाती है, परंतु महिलाओं में कहीं ज़्यादा देखी जाती है। जैसे ही एक बार महिला रजस्वला यानी मीनोपॉज के लिए जाती है, रजोनिवृत्ति के लिए जाती है, तो उसके बाद में उनके शरीर में कुछ हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से उनकी हड्डियां कमज़ोर होनी शुरू हो जाती हैं, ख़ास तौर से यदि वो अपना ध्यान ना रखें, जैसे कि एक्सरसाइज, अच्छी डाइट, अच्छा खान पान और स्वस्थ जीवन के निर्वहन ना करें। ऐसे मरीजों में अक्सर ये शिकायत लेके आते हैं कि माताजी बाथरूम गई थी, ज़ोर से पैर उनका नीचे पड़ गया और तभी से कमर में भीषण दर्द हुआ और वो अब उठ नहीं पा रही बिस्तर से। इनमें जो कॉमन कारण होता है वो रीढ़ की हड्डी का दब जाना, ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से दब जाना, ये इसका एक मेजर कारण होता है। इसके अलावा मस्कुलर स्पाज्म जो कि होता है कॉमनली, आप अचानक से आदत आपको नहीं है बहुत ज़्यादा शारीरिक श्रम करने की, परंतु जैसे आजकल लॉकडाउन का समय चल रहा है, कोरोना का समय चल रहा है, तो हर कोई अपने घर में ज़्यादा काम उसको करना पड़ रहा है। तो ऐसी अवस्था में वो कई बार ऐसा होता है कि उठ के उन्होंने बिस्तर खिसकाया, बेड खिसकाया और उसके बाद में अचानक से उनको कमर में तेज़ दर्द हुआ। वो जो होता है वो आम तौर पर मस्कुलर स्पाज्म होता है जो कि आसानी से हफ्ते दो हफ्ते के अंदर बेहतर हो जाता है। तो as a doctor, as a pain physician मेरी सलाह रहेगी कि स्वस्थ जीवन शैली का निर्वहन, सिगरेट स्मोकिंग, अल्कोहल और बाकी चीज़ों का आलस्य को त्यागना, जंक फूड को त्याग करना, ये सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं, बट रेगुलर एक्सरसाइज करना ये इम्पोर्टेंट है कमर दर्द को बचाव के लिए भी। बचाव के लिए आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है स्वस्थ जीवन शैली, एक्सरसाइज के करने की यानी व्यायाम करने की आदत, जंक फूड से बचाव, स्मोकिंग एवं मदिरापान यानी अल्कोहल से बचाव और अचानक से कोई काम ना करना, ये मेजर बचाव के हैं। और महिलाओं में ख़ास तौर से जो जिनका मीनोपॉज हो चुका है उनके अंदर लगातार कैल्शियम एवं विटामिन डी और कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनसे कि ऑस्टियोपोरोसिस की गति को कम किया जाता है। सारे बीमारियों का इलाज ट्रेडिशनली पहले दवाइयों से शुरू होता है कि यदि दवाई से कोई बीमारी, जो कि दवाई ऐसी गोली है जो आपने खाई और साथ में एक्सरसाइज करी, अपना ख्याल रखा, तो ज़्यादातर मरीज़ 100 में से 90 मरीज़ अपने आप 6 से 8 हफ्ते के भीतर रेस्पॉन्ड करते हैं और बेहतर हो जाते हैं। परंतु जो 10% मरीज़ बचते हैं कमर दर्द के, जिनमें कि दवाइयों से आराम नहीं आता 6 से 8 हफ्ते की एक्सरसाइज फिजियोथेरेपी के बावजूद, तो उनके पास में दो ऑप्शन होते हैं, या तो फिर वो ओपन सर्जरी की तरफ जाते हैं या फिर अभी जो मैंने बताया पेन मेडिसिन एक विद्या है जिसमें कि मिनिमली इन्वेजिव पेन इंटरवेंशंस के द्वारा हम लोग इन बीमारियों का इलाज करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया एक कारण कमर दर्द का जिसमें कि डिस्क के अंदर डीजनरेशन होने लगता है, स्लिप डिस्क नहीं होती है, डीजनरेशन होता है, उसका इलाज बाईएक्लोप्लास्टी के द्वारा किया जाता है, जिसमें उस डिस्क के अंदर हम लोग जाते हैं बारीक औजारों के माध्यम से, स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट होते हैं और उसको जाकर रेडियो फ्रिक्वेंसी ट्रीटमेंट के द्वारा उस जो डिस्क के अंदर डीजनरेशन हो रहा है उसे ठीक करते हैं। नंबर दो पर होता है, जैसे मैंने फैसेट जॉइंट आर्थ्रोपैथी बताई, 50 से 70 साल के पुरुष और महिलाओं के अंदर कमर दर्द का बहुत कॉमन कारण होता है। उसमें भी हम लोग जाके जो नसें इस एरिया को सप्लाई करती हैं उनका रेडियो फ्रिक्वेंसी द्वारा इलाज करते हैं। अगेन ये सारे इलाज परक्यूटेनियस हैं, यानी कि बगैर किसी बड़े चीरे के हैं और इंटरवेंशंस हैं जिसमें कि भर्ती नहीं होना पड़ता, लोकल एनेस्थीसिया में इलाज किए जाते हैं। इसी तरह से यदि मरीज को स्लिप डिस्क हो गई ही है जिसमें कि वो निकल के मरीज की नसों को दबा रही है और शियाटिका के तौर पे प्रस्तुत कर रही है, ऐसे मरीजों के पास भी जो ऑप्शन है वो या तो ओपन सर्जरी का है कि रीढ़ की हड्डी का ऑपरेशन करा लें, वरना उससे पहले हम लोग पेन फिजिशियंस हम लोग एंडोस्कोपी के द्वारा उस डिस्क का जो टुकड़ा नसों को दबा रहा है उसको निकाल देते हैं। इसका भी अगेन फ़ायदा ये है कि इसका जो इंसीजन है वो एक सेंटीमीटर से छोटा होता है, लोकल एनेस्थीसिया में किया जाता है और आम तौर पर उसी दिन या अगले दिन सुबह मरीज की छुट्टी कर दी जाती है। तो इस तरह के इलाज, जैसे मैंने बताया कि ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से रीढ़ की हड्डी दब जाती है और भीषण दर्द होता है, तो ट्रेडिशनली उसका इलाज पहले था कि मरीज को बेड रेस्ट कराया जाता था।
और अगर उससे वो ठीक नहीं होते थे चार से छः हफ्ते में तो उसकी ओपन सर्जरी होकर रॉड स्क्रू डाल के फिक्स कर देते। अभी हम लोगों के पास में एक विद्या है जिसको हम लोग बोलते हैं काइफोप्लास्टी या वर्टिब्रोप्लास्टी। उसमें बारीक औजारों के माध्यम से जो हड्डी दबी है उसके अंदर जाते हैं और उसको बोन सीमेंट डाल के वहीं का वहीं फिक्स कर देते हैं। उससे इमीडिएट मरीज को रिलीफ होता है और वो अपने बिस्तर से उतर के चलने काबिल हो जाता है। तो इस तरह के इलाज हैं, परंतु ऐसे भी मरीज होते हैं जो दवाइयों को रेस्पॉन्ड नहीं करते, minimally invasive pain spine interventions को रेस्पॉन्ड नहीं करते और अल्टीमेटली उनको फाइनली ओपन सर्जरी के लिए जाना होता है। तो हर मरीज़ एक नया मरीज़ होता है, हर मरीज़ एक डिफरेंट मरीज़ होता है और ऐसा कह पाना मुमकिन नहीं है कि एक ही इलाज सारे मरीजों में कारगर होगा। तो एक प्रक्रिया है, एक प्रोटोकॉल है जिसके आधार पर हम सभी डॉक्टर मरीज़ को बेहतर करने की कोशिश करते हैं। स्वस्थ जीवन शैली सबसे पहला, एक्सरसाइज, रेगुलर एक्सरसाइज सबसे इम्पोर्टेंट। ये बड़ा कॉमन देखा गया है, हम लोगों ने देखा है कि लोग एक्सरसाइज शुरू करते हैं, जिम ज्वाइन करते हैं, पैसा देते हैं, एक हफ़्ता जाते हैं बहुत ज़ोर से और उसके बाद में बंद कर देते हैं अगले चार छः महीने के लिए। फिर छः महीने बाद एक दिन जोश आता है, फिर स्टार्ट करते हैं। वो कामयाब नहीं है, वो आपके शरीर के लिए उचित नहीं है किसी भी तरीके से। आप थोड़ी एक्सरसाइज करें, आप घर पे ही करें भले ही, लेकिन लगातार करें। दूसरा एक बहुत कॉमन अच्छी चीज़ होती है, बहुत ही साधारण चीज़ करने वाली है, चलना, वॉकिंग। जितना आप अच्छा वॉक कर सकते हैं, किसी भी एज का बंदा अगर वॉक कर रहा है, रनिंग नहीं भी कर पा रहा है, वो अपने आप में एक बहुत स्वस्थ एक्सरसाइज है। आप कहीं भी घर के पास में अपने, और अगर नए आपका घर में जगह है तो घर में आप वॉकिंग ज़रूर करें। और उसके लिए कहा जाता है कि 20 मिनट तेज़ चलना हफ्ते में पाँच दिन का औसत आपका निकलना चाहिए। ये एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज है हड्डियों को, मांसपेशियों को, कमर के स्वस्थ रखने के लिए। तीसरी चीज़ ख़ास तौर से महिलाओं के लिए, उनको रजोनिवृत्ति यानी मीनोपॉज के बाद में ख़ास तौर पे अपने गायनेकोलॉजिस्ट या जो भी उनके फैमिली डॉक्टर हैं या पेन फिजिशियन के पास जाकर ज़रूर ऑस्टियोपोरोसिस की जांच करवानी चाहिए। और अगर उनको उसके लक्षण हैं और वो जांच में निकल के आ रही है तो उसके लिए कुछ विशेष दवाइयाँ हैं जिनको उनको लेना चाहिए लगातार, और लगातार किसी चिकित्सक के संपर्क में रहना चाहिए।